इसके माध्यम से संदेश भी देना चाहते हैं प्रकृति की रक्षा का, पर्यावरण को बचाने का, हर्याली को कायम रखने का और साथ ही साथ आने वाले समय में जैसे जैसे मंदर का निर्मान कारे आगे बढ़ेगा, वैसे वैसे ये व्रक्ष भी अपनी आभा को प्राप्त करेगा और ये प्रतिबध्धता है परियावरण के प्रति हमारी सरक्षण की परियावरण सरक्षण का मूलमंत्र हमारी सनातन सक्रमस्थल पर रामायन में लिखी ये चौपाई पुनी-पुनी कितने हो सुने-सुनाए हिये की प्यास बुझत न बुझाए सुलहाने सच है राम रस का पान कितनी बार भी क्यों न किया जाए मन है कि भरता ही नहीं राम सिर्फ एक नाम नहीं है इतिहास बनने में कुछ ही शणों का समय बाकी है मान्य प्रधान मंत्री जी के द्वारा भूमी पूजन के पश्चात जैसे ही शिला रखी जाएगी या आधार शिला रखी जाएगी वैसे ही ये आरंभ हो जाएगा लेकिन मानिनिये प्रधान मंत्री महोदय दीरे दीरे बढ़ते हुए उस तरफ जहां उन्हें भूमी पूजन का कारिक्रम करना है और आचारे गण उनकी प्रतिक्षा कर रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी पहुच चुके हैं मुख्य कारिक्रम सल पर जहां पर प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी भूमी पूजन करेंगे सनातन संस्कृती की युगांतकारी घटना के वो साक्षे तो बनेंगे ही साथ ही साथ उस संक्रांथी के नायख होंगे प्रधान मंत्री गर्व गemen होगा और राम लला यहीं पर विराजमान होंगे प्रधान्मंटरी नरेइंद्र मोदी आसन पर पहुच चुके हैं और अब वह तो आ चुका है जब आभिजीत मुहूर्ट में प्रधान्मंटरी नरेंद्र मोदी विधिवत भगवान शुरी राम के दिव्यतम भव्यतम मंदिर के निर्माड के लिए भूमी पूजन करेंगे और कार्यारंब होगा भूमा मुद्धर रामत्वमे वास्रेय हैं तुम विष्णो देव जजनम्रक्षास्वा ओम स्रीमन महागन धीपते नमहा हमारे शाथ में आप भी बोलेंगे ओम स्रीमन महागन धीपते नमहा हैं ओम लक्ष्मी नारायन भ्यान नमहा हैं ओम उमा महेश्वरा भ्यान नमहा हैं ओम बाडी हिरनिगर्भा भ्यान नमहा हैं ओम सचीपुरंदरा भ्यान नमहा हैं ओम अतावित्र चरण कमले भ्यू नमहा हैं ओम इस्तदेवता भ्यू नमह यह नो शिलाए रखी हुई है यह शिल राम पूजित शिलाए हैं जो 1989 में सारे संसार के राम भक्तों ने पूजन करके भेजी ऐसी लगबग दो लाग पच्छतर हजार शिलाएं तह कि दस बार दस बीस दन हम भी इसी समय के लिए ले रहे हुएं भगवान की अध्भुद किरपा है और बहुत ही मंगलवे बात आपने हैं बहुत ही मंगलवे शेंकल भी भी बहुत अधित्वे शेंकल पहम करे रहे हैं जय स्रीडाम अध्या अमुक गोत्रह अपना गोत्र जो लेते होगे चराचर जीवानाम भारत वासिनाम विश्वप्राणी नामच सकलारिस्ट दुर्निमित्तोप शमना पूर्वकम निखिल छेम सुभिक्ष कल्यान प्राप्तय अनंत ब्रह्मांड नायक सपरिकर भगवत्ष्री सीताराम प्रीतय निर्माष्यमान नूतन प्रासादांग भूतं सिलापूजनं परिकरेहिसह अहं करिएव गणेश्री के पास में रखेंगे पुनह हाथ में जल ले लेंगे तदंतर गतं गणपती स्मरण पूर्वकम भूम्यादी पूजनम चा एक तंत्रेन करिश्ये अम्माजज्यांग्रतो दूरम दैते देवंता दूस्प्त स्याधः वैतिंगूरं गमजोती खान्जोती रेकं तन्मेम नहाः शीव शंकल्प मस्तूम् हमने भगवान से प्रयाथना की, कि हमारा मन शिब संकल्ब वाला हो, सत्य संकल्ब वाला हो, प्रध्य संकल्ब वाला हो, सात्विक संकल्ब वाला हो, हे भगवान स्री राम, आप हमें यह शक्ति प्रदान करें, हे शिब हमें यह शक्ति प्रदान करें, हमने यह प्रेक्षा गणेश्जी को प्रणाम करेंगे पुना पूजन के क्रव में ओम गजाननां भूत गणादिसे वितंक पित्थ जंब भलजारु धक्षणं ओमा सुतंशोग विनाशकारकं नमामि विग्नेश्वरपादम गजां गजां ओम नमामि विग्ननाशनमं गणाधि पेंग जाननः प्रसिध्य सिध्यैकं वरे प्रदम बिनायकं प्रसिध्य सिध्यद्यायकं वरे प्रदम बिनायकं ओम आस्मानात्मकं कोजटनम् समर्पयामि ओम भूर्भुवा स्वानसिद्य बुद्ध-स chatsrae नमस्कारम निवेदया अमिन बोम्यादी पुजन हम गंधाक्षत पुष्पुर्ण अभी प्रत्वी माता का और कूर्म भगवान का भी करेंगे कूर्म के प्रिष्ट पर ही संपुर्ण प्रत्वी माता भी राजमान है और बढाह देमता का पूजन करेंगे और अनंत शेशनाग भगवान का पूजन अभी करेंगे कहां पर कौन है आप चाहिए लेकर सब्सक्राइब ओम स्वर्ग्याई को भीर दो निवास पुरुषा रव्धात शुद्धां ध्वरा स्वाहाकार वसर्क्रियोथम अम्रितम स्वाधिया आदियते आमनाय अप्रवणे रलंगित दूसे मुस्मय मनुष्य सूभेर दिवय अक्षेट्र सरेत्पवित्र अपर तुसे देव्यए पर्तिविए नमः देव्यए प्रतिव्यए नमः ओम् घ्ववभुवास्वह्भग् गर्तिविए कुर्मान अंत वराह देताभ्यो नमः प्रत्विकुर्मानंद्वराह देवत्याभ्यो नम्हें पुस्वलेकर पुनः पुर्थ्विमाता आदिको प्रणाब करें आधार भूता जगतस्त्वमेका महिस्वरू पेन यता स्थितासी अपाम स्वरूपस्थितायात्वय तदाप्यायते कृच्छ मलंग विर्णे प्रत्विकुर्मानंध तभादे व्योनहाय है उस्पांजल मिष्वर। अनंता नमस्कार अनि वे दयाई आरेन पूर्झनेद्व कॲमान प्रत्विकुर्मानंत भादेवतां प्रियन्त आ्उ हल्प गिरा दे जिए विश्वव आप से पूर्शी का मुह एक से डिगरी घुमा कर मंच की और पूर्शी का मुह करके बैठने की कृपा करें प्रधान मंत्री महोदे दो मिनिट में ही मंच पर विराजित होंगे तो वहाँ से पैदल चल कर ही आएंगे पहले मेरे साथ प्रभू राम जी को माता जान की को जरायात कर लें उसके बाद ही मैं अपनी बात को आगे बढ़ाओंगा श्यावर राम चंद्र की जै श्यावर राम चंद्र की जै श्याराम जै श्याराम आज ये जै गोश सिर्फ सियाराम की नगरी में ही नहीं सुनाई दे रहा है बल्कि इसकी गुंज पूरे विश्व भर में है सभी देश्वासियों को और विश्व भर में फैले करोडों करोडों भारत भक्तों को राम भक्तों को आज के इस पवित्र आउसर पर कोटी कोटी बढ़ाई मन्च पर विराजमान उत्तर पदेश के उर्जावान यशश्वी लोक प्रियम मुख मंत्री श्रिबान आजित्य योगिनाज जी यूपी की गवणर बहन आनंदि बहन पटेल जी परम पुझ्य नुरुत्य गोपानदाश जी महराच और हम सभी के स्रद्धे आधन्डिय मोहनराव भागवत जी और यहाँ पर हिंदुस्तान के कौने कौने से आये हुए सभी संत्परामपरा के महान तपस्वी जन देश के सभी नागरिकों यह मेरा सवभाग्य है कि श्री राम जन्व भूमी तिर्थ छेत्र ट्रस्ट ने मुझे आमंत्रित किया इस आतियासिक पल का साक्षी बनने का आउसर दिया मैं इसके लिए रदय पुर्वक श्री राम जन्व भूमी तिर्थ छेत्र ट्रस्ट का आभार व्यक्त करता हूं और आना बड़ा स्वाभाविक भी था क्योंकि राम काज किनू बिनू मोही कहां विश्रा भारत आज भगवान बासकर के सानिध्य में सर्यू के किनारे एक स्वरनिम अध्याय रच रहा है कन्या कुमारी से चीर भवानी तक कोटेश्वर से कामाख्या तक जगनाच से केदारनात तक सोमनाच से काशिव विश्वनात तक समेच सिखर से स्रवन बेल गोला तक बोध गया से सारनात तक अम्रुचर सहब से पटना साहिब तक अंडमान से अजमेर तक लक्ष दीप से लेह तक आज पूरा भारत राम मया है पूरा देश रोमान्चित है हर मन दीप मया है आज पूरा भारत भावुक है सद्यों का इंतजार आज समात हो रहा है करोडों लोगों को आज यह विश्वास ही नहीं हो रहा होगा कि वो अपने जीते जी इस पावंद महानुभावों बर्सों से टांट और टेंट के नीचे रहे हमारे रामलाला के लिए अब एक भव्य मंदिर का अन्मिर्मान होगा तूटना और फिर उठ खड़ा होना सदियों से चल रहे इस व्यती क्रम से राम जन्भुमी आज मुक्त हुई है मेरे साथ एक बार फिर बोलिए जये सियारांग जये सियारांग साथियों हमारे स्वतंत्रता आंदोलन के समय कई कई पीडियों ने अपना सब कुछ समर्पित कर दिया था गुलामी के कालखन में कोई ऐसा समय नहीं था जब आज जादी के लिए आंदोलन न चला हो देश का कोई भूभाग ऐसा नहीं था जहां आज जादी के लिए बलिदान न दिया गया हो पंद्रा अगस का दिन उस अथाह तपका लाखों बलिदानों का प्रतीक है स्वतंत्रता की उस उतकंट इच्छा उस भावना का प्रतीक है ठीक उसी तरह राम मंदिर के लिए कई कई सदियों तक कई कई पिडियों ने अखन अविरत एक निष्ट प्रयास किया है आज का ये दिन उसी तप प्याग और संकल्प का प्रतीक है राम मंदिर के लिए चले आंदोलन में अरपन भी था तरपन भी था संगर्ष भी था संकल्प भी था जिनके त्याग बलिदान और संगर्ष से आज ये स्वप्न साकार हो रहा है जिनकी तपस्या राम मंदिर में नीवी की तरह जुड़ी हुई है मैं उन सब लोगों को 130 करोड देशवाशियों की तरफ से सर जुका करके नमन करता हूँ उनका वंदन करता हूँ संपूर्ण सुरुष्टी की शक्तियां राम जन्म भूमे के पवित्र अंदोलन से जुड़ा हर व्यक्तित्व जो जहां है इस आयोजन को देख रहा है वो भाव विभोर है सभी को आशिरवाद दे रहा है साथियों राम हमारे मन में गड़े हुए है हमारे भीतर धूल मिल गए है कोई काम करना हो तो प्रेणा के लिए हम भगवान राम की और ही देखते हैं आप भगवान राम की अद्भुत शक्ति देखिए इमारते नस्च हो गई क्या कुछ नहीं हुआ अस्तित्व मिटाने का हर कोई प्रयास हुआ बहुत हुआ लेकिन राम आज भी हमारे मन में बसे हैं हमारी संस्कृती के आधार है स्री राम भारत की मर्यादा है स्री राम मर्यादा पुर्शोत्तम है इसी आलोक में अयोध्या में राम जन्म भूमी पर स्री राम के इस भव्य दिव्य मंदिर के लिए आज भूमी पुजन हुआ है यहां आने से पहले मैंने हनमान गडी का दर्शन किया राम के सब काम हनमान ही तो करते हैं राम के आदर्शों की कल्यूग में रक्षा करने की जिम्मेदारी भी हनमान जी की ही है हनमान जी के आशिरवात से स्री राम मंदिर भूमी पुजन का आयोजन शुरू हुआ है साथियों स्री राम का मंदिर हमारी संस्कृति का आधूनिक प्रतीक बनेगा हमारी सास्वत आस्था का प्रतीक बनेगा हमारी राष्ट्रिय भावना का प्रतीक बनेगा और यह मंदिर करोडो करोड लोगों की सामुहिक संकल्प सक्ति का भी प्रतीक बनेगा यह मंदिर आने वाली पीडियों को अस्ता, स्रध्धा और संकल्प की प्रेरणा देता रहेगा इस मंदिर के बनने के बाद अयोध्या की सिर्प बव्यता ही नहीं बढ़ेगी इस छेत्र का पूरा अर्थतंत्र भी बदल जाएगा यहां हर छेत्र में नए आउसर बढेंगे हर छेत्र में आउसर बढेंगे सोचिए पूरी दुनिया से लोग यहां आएंगे पूरी दुनिया प्रभुराम और माता जानकी का दर्शन करने आएगे कितना कुछ बदल जाएगा यहां साथियों राम मंदिर के निर्मान की यह प्रक्रिया राष्ट को जोडने का उपकरम है यह महोत्सम है विश्वास को विद्यमान से जोडने का मर को नारायन से जोडने का लोक को आस्था से जोडने का वर्तमान को अतीच से जोडने का और स्वा को सौंसकार से जोडने का आज के इस अइतिहासिक पल यूगो यूगो तक बिग दिगंत तक भारत की किर्थि प्रता का फैराते रहेंगे आज का ये दिन करोडो राम भक्तों के संकल्प की सत्यता का प्रमान है आज का ये दिन सत्य अहिंसा आस्था और बलिदान को न्यायप प्रियप भारत की एक अनूपम भेट है कोरोना से बनी स्थित्यों के कारण भुमी पुजन का एकार काम अनेक मरियादाओं के बीच हो रहा है स्री राम के काम में मरियादा का जैसा उदाहरन प्रस्तुत किया जाना चाहिए देश ने बैसा ही उदाहरन प्रस्तुत किया है इसी मरियादा का अनुभाव हमने तब भी किया था जम्मानविय सर्वोच्च न्यायले ने अपना अइतिहासिक फैसला सुनाया था हमने तब भी देखा था कि कैसे सभी देशमाचियों ने शांती के साथ सभी की भावनाओं का ध्यान रखते हुए व्यवहार किया था आज भी हम हर तरफ वही मरियादा देख रहे हैं साथियों इस मंदिर के साथ सिरफ नया इतिहासिं नहीं रचा जा रहा है बलकि इतियास खुद को दोहरा भी रहा है जिस तरह गिलहरी से लेकर वानर और केवड से लेकर वनवासी बंधों को भगवान राम के विजय का माध्यम बनने का सवभाग्य मिला जिस तरह छोटे छोटे ग्वालों ने भगवान स्री क्रश्ट द्वारा गोवर्धन परवर्थ उठाने में बड़ी भुमी काने भाई जिस तरह मावडे छट्रपती वीर सिवाजी की स्वराज स्थापना के निमित बने जिस तरह गरीब पिछडे विदेशी आकरांतों के साथ लराई में महराजा सुहल देव के संबल बने जिस तरह बलीतों पिछडों आदिवासियों समात के हर्ग बर्ग ने आजादी की लड़ाई में गांदी जी को सहयोग दिया उसी तरह आज देश भर के लोगों के सहयोग से राम मंदिर निर्मान का ये पुन्यकारिय प्रारंब हुआ है हम जानते हैं जैसे पत्थरों पर श्री राम लिखकर पत्थरों पर श्री राम लिखकर राम सेतु बनाया गया वैसे ही घर घर से गाउं गाउं से सद्धा पुर्वक पुजी शिलाएं यहां गुर्जा का श्रोत बन गई है देश भर के धामों और बंदिरों से लाई गई मिट्टी और नदियों का पवित्र जल वहां के लोगों की वहां के संस्कृति और वहां की भावनाए आज यहां की एक अमोग शक्ति बन गई है वाकई वाकई ये न भूतो न भविश्यती है भारत की आस्था भारत के लोगों की सामित्ता और इस सामित्ताईगी अमोग शक्ति पूरी दुनिया के लिए अध्ययन का विशय है शोध का विशय है साथ कियों स्री राम चंद्र को तेज में सूरिय के समान च्छमा में पुत्वी के तुल्य बुद्धी में ब्रहस्पती के संदेश और यश्में इंद्र के समान माना गया है स्री राम का चरित्र सबसे अधीक जिस केंद्र बिंदु पर घुमता है वो है सत्य पर अडीग रहना इसलिए ही स्री राम संपूर्ण है इसलिए ही वो हजारों वर्षों से भारत के लिए प्रकाश अस्तंब बने हुए है स्री राम ने सामाजिक समरस्ता को अपने शाचन की आधार सिला बनाया था उन्होंने गुरु वसिष्ट से ज्ञान केवड से प्रेम सबरी से मात्रुत्व हनवान जीवं बनवासी बंदों से सयोग और प्रजय विश्वास प्राप्त किया यहां तक की एक गिलहरी की महत्ता को भी उन्होंने सहर्श्विकार किया उनका अध्भूत व्यक्तित्व उनकी वीरता उनकी उदारता उनकी सत्यनिष्ठा उनकी निरिभीकता उनका धैरिय उनकी द्रड़ता उनकी दार्षनिक द्रष्टी यूगों यूगों तक प्रेरित करते रहेंगे राम प्रजासे एक समान प्रेम करते हैं लेकिन गरीबों और दीन दुख्यों पर उनकी विशेश कृपा रहती है और इसलिए तो माता सीता राम जी के लिए कहती है दीन दयाल बिरिदु संभारी यानि जो दीन है जो दुखी है उनकी बिगड़ी बनाने वाले शीराम है साथियों जीवन का ऐसा कोई पहलू नहीं है जहां हमारे राम प्रेरना न देते हो भारत की ऐसी कोई भावना नहीं है जिसमें प्रभु राम जलकते न हो भारत की आस्था में राम है भारत के आदर्शों में राम है भारत की दिव्यता में राम है भारत के दर्शन में राम है हजारों साल पहले वालमी की रामायन जो राम प्राचीन भारत का प्रदर्शन कर रहे थे जो राम मध्य युग में तुलसी कबीर और नानक के जरिये भारत को बल दे रहे थे बही राम आजादी की लड़ाई के समय बापु के भजनों में अहिंसा और सत्याग्र के शक्ति बनकर मौजूद थे तुलसे के राम सगुन राम है तो नानक और कबीर के राम निर्गुन राम है बगवान बुद्ध भी राम से जुड़े हैं तो सदियों से यह आयोध्या नगरी जैन धर्म की आस्था का भी केंद्र रहा है राम की यही सर्वई वापकता भारत की विवीदता में एकता का जीवन चरीत रहे है तमील में कंब रामायन तो तेलुगु में रगुनात और रंगनात रामायन है उडिया में रुईपात कातेडपदी रामायन है तो कंड़ा में कुमदेंदु रामायन है आप कश्मीर जाएंगे तो आपको रामावतार चरित मिलेगा मलियालम में राम चरितम बिलेगी बांगला में कुतिवास रामायन है तो गुरु गोविन सीजी ने तो खुद गोविन्द रामायन लिखी है अलग-अलग रामायनों में अलग-अलग जगों पर राम बिन बिन रूपों में मिलेंगे लेकिन राम सब जगह हैं राम सब के हैं इसलिए राम भारत की अनेकता में एक तरके सुत्र है साथियों दुनिया में कितने ही देश राम के नाम का बंदन करते हैं वहां के नागरिक खुद को स्री राम से जुड़ा हुआ मानते हैं विश्वकी सरवादिक मुस्लिम जनसंक्या जिस देश में है वो है इंडोनेशिया वहां हमारे देश की तरह काविन रामायान स्वानदीव रामायान योगेश्वर रामायान जैसे कई अनूठी रामायान है राम आज भी वहां पुजनिय है कमबोडिया में रमकेर रामायन है लाओ में फ्रालाग फ्रालाब रामायन है मलेशिया में हिकायत सेरी राम तो थाइलेंड में रामा केन है आपको इरान और चीन में भी राम के प्रसंग तथा राम कथाओं का विवरन मिलेगा शीलंका में रामायन की कथा जान की हरन के नाम सुनाई जाती है और नेपाल का तो राम से आत्मिय समन माता जान की से जुड़ा है ऐसे ही दुनिया के और नजाने कितने देश है कितने छोर है जहां की आस्था में या अतीत में राम किसने किसी रूप में रचे बसे हैं आज भी बारत के बाहर दर्जनों ऐसे देश हैं जहां वहां की भाषा में राम कथा आज भी प्रचलीद है मुझे भी स्वास है कि आज इन देशों में भी करोडों लोगों को राम मंदिर के निर्बान का काम शुरू होने से बहुत सुखद अनुभती हो रही होगी आखिर कर राम सब के हैं राम सब में हैं साथियों मुझे भी स्वास है कि स्री राम के नाम की तरह ही आयोध्या में बनने वाला बद्व राम मंदिर भारतिय संस्कृती की समरुद्ध विरासत का द्योतक होगा मुझे विश्वास है कि हाँ निर्मित होने वाला राम मंदिर अनंत काल तक पूरी मानवता को प्रेड़ा देदगा इसलिए हमें ये भी सुनिश्चित करना है कि भगवान स्री राम का संदेश राम मंदिर का संदेश हमारी हजारों सालों की परंपरा का संदेश कैसे पूरे विश्व तक निरंतर पहुचे कैसे हमारे ज्यान हमारी जीवन दुरुष्टी से विश्व परिचीत हो ये हमारी हमारी वर्तमान और हमारी भावी पीडियों की विशेश जिम्मेदारी है इसी को समत्ते हुए आदेश में बगवान राम के चरांग जहां जहां पड़े वहां राम सरकिट का निर्मान किया जा रहा है अयोध्या तो बगवान राम की अपनी नगरी है अयोध्या की महिमा तो खुद प्रभू स्री राम ने कही है जन्म भूमी ममा पुरी सुहावनी यहां राम कह रहे हैं मेरी जन्म भूमी अयोध्या अलोव कि शोभा की नगरी है मुझे खुशी की आज प्रभू राम की जन्म भूमी की भव्यता दिवता बढ़ाने के लिए कई एतियासिक काम हो रहे हैं साथियों हमारे यहां शास्त्रों में कहा गया है न राम सदश्यो राजा पृत्वियाम नितिवान अभूत यानि की पूरी पृत्वी पर श्री राम के जैसा नितिवान शाचक कभी हुआ ही नहीं श्री राम की सिक्षा है नहीं दरिद्र कोई दुखी न दीना कोई भी दुखी न हो गरीब न हो श्री राम का सामाजिक संदेश है पहुष्ट नर नारी कहा समाज उत्सव शोभी तहा नर नारी सभी समान रुप से सुकी हो बेदबाव नहीं श्री राम का अंदिर देश है कच्चित ते दयती है सरवे है कुशी गोरक्ष जीविना किसान पशुपालक सभी हमेशा खुश रहे स्री राम का आदिश है कच्चित बृद्धांच बालांच वैद्ध्यान मुखान रागव त्रिभी ही आईते भुभूश से बुजुरकों की बच्चों की चिकित्सकों की सदेव रक्षा होनी चाहिए ये कोरोना ने हमको बराबर जिखा दिया है सिराम का आवान है जों सभीत आवासर नाई रखी हूं ताही प्रान की नाई जो शरण में आए उसकी रक्षा करना सभी का करतब्य है स्री राम जी का ये संदेश है स्री राम जी का भी कमिटमेंट है जननी जन्व भूमिष्चा स्वर्गाद अपी गरी यशी अतनी मात्र भूमी स्वर्ग से भी बढ़कर होती है और भाईयों बहरों ये भी स्री राम की निती है और वो क्या है बै बिनु होईन प्रिती इसलिए हमारा दियेश जितना ताकतवर होगा उतनी ही प्रिती और शान्ती भी बनी रहेगी राम की यही निती राम की यही रिती सदियों से भारत का मारदर संकरती रही है राष्ट पिता माहत्मा गांदी ने इनी सुत्रों इनी मंत्रों के अलोक में राम राज्य का सपना देखा था राम का जीवन उनका चरीत्र ही गांदी जी के राम राज्य का रास्ता है साथियों स्वयम प्रभु सिर्ण राम ने कहा है देश काल आउसर अनुआहरी बोले वचन बिनित बिचारी राम समय, स्थान और परिष्ष्थित्यों के हिसाब से बोलते हैं सोचते हैं, करते भी है राम हमें समय के साथ बढ़ना सिखाते हैं समय के साथ चलना सिखाते हैं राम परिवर्तन के पक्षगर है राम आदुनित्ता के पक्षगर है उनकी इनी प्रेणाओं के साथ सी राम के आदर्शों के साथ भारत आज आगे बढ़ रहा है साथियो प्रभु सी राम ने हमें कर्तब देपानन की सिख दी है अपने कर्तबियों को कैसे निभाएं इसकी सिख दी है उन्होंने हमें विरोध से निकल कर बोध और सोध का मार्ग दिखाया है हमें आपसी प्रेम और भाई चारे के जोड से राम मंदिर के इन सिलाओं को जोड़ना है हमें ध्यान रखना है जब जब मानवताने राम को माना है विकास हुआ है जब जब हम भटके हैं विनास के रास्ते खुले है हमें सभी की भावनाओं का ध्यान रखना है हमें सबके साथ से सबके विस्वास से सबका विकास करना है अपने परिश्णम अपनी संकल्प शक्ति से एक आत्म विस्वासी और आत्म निर्भर भारत का निर्मान करना है साथियों तमिल रामायण में श्री राम कहते हैं कालम तान इन्न इनुम इरितु पोलाम बाव ये कि अब देरी नहीं करनी है अब हमें आगे बढ़ना है आज भारत के लिए भी हम सब के लिए भी भगवान राम का यही संदेश है मुझे विश्वास है हम सम आगे बढ़ेंगे देश आगे बढ़ेगा भगवान राम का यह मंदीर यूगो यूगो तक मानवता को प्रेना देता रहेगा बारदर्शन करता रहेगा वैसे कोरोना की वज़़ से जिस तरह के हालाथ है प्रभु राम का मर्यादा का मार्ग आज और अधिक आवश्यक है वर्तमान की मर्यादा है दोगज की दुरी मर्यादाओं का पालन करते हुए सभी देश वाचियों को प्रभु राम माता जान की स्वस्त रखे सुखी रखे यही प्रार्थना है सभी देश वाचियों पर माता सीता और स्रिराम का आशिरवाद बना रहे इनी शुब कामनाओं के साथ सभी देश वाचियों को एक बार फिर कोटी कोटी बधाईयां मेरे साथ पूरे भक्ति भाव से बोलिये सियापति राम चंद्र की सियापति राम चंद्र की सियापति राम चंद्र की बहुत बहुत धन्यवाद